नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
नियुक्ति के नाम पर युवाओं को ठग रही Jharkhand सरकार, बीजेपी। भाजपा युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष किशल्य तिवारी ने Hemant सरकार पर राज्य के युवाओं को ठगने का आरोप लगाया है। प्रदेश मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किशल्य ने कहा है कि झामुमो ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में पाँच लाख युवाओं को नौकरी देने का वादा किया था। नौकरी नहीं देने पर बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया था। झामुमो की सरकार बनी, Hemant सोरेन मुख्यमंत्री बने, लेकिन वह वादा पूरा नहीं हुआ। अब एक बार फिर शिक्षक नियुक्ति के नाम पर मुख्यमंत्री ने युवाओं को धोखा देने का काम शुरू कर दिया है। छब्बीस हजार एक पदों पर शिक्षक की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी हुआ है। विज्ञापन में राज्य के लाखों युवाओं का भविष्य अंधकार में दिख रहा है। Jharkhand में जे टेट की परीक्षा 2016 के बाद नहीं हुई है। वहीं 2016 से 23 के बीच करीब दो लाख पचहत्तर हजार स्टूडेंट बीएड की परीक्षा पास कर चुके। उन युवाओं को अपने भविष्य की चिंता सता रही है। किशलय तिवारी ने कहा है कि ऐसे में सीएम को चाहिए कि वह कोई ठोस नियम बनाकर बीएड पास युवाओं को मौका दे, नहीं तो युवाओं की मेहनत और उनका भविष्य बेकार हो जाएगा। उनकी उम्र सीमा भी पार हो रही है। उनके सामने एक तरफ कुआं तो दूसरी तरफ खाई जैसी स्थिति बनी दिख रही है। Jharkhand में खत्म होगा बारिश का इंतजार। राजधानी समेत Jharkhand में अच्छी बारिश के पूर्वानुमान के बावजूद बारिश नहीं हो रही है। इसका कारण पिछले दिनों खाड़ी पर बने निम्न दबाव का आगे बढ़ने के मार्ग में व्यवधान होना है। ऊपरी वातावरण में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और कुछ मानसून टर्फ के प्रभाव से यह सिस्टम जोर नहीं पकड़ पाया। अब यह उल्टी दिशा में खाड़ी की ओर बढ़ रहा है। इससे खाड़ी में एक और सिस्टम बनने की संभावना व्यक्त की गई। इससे Jharkhand में अच्छी बारिश होगी। विभाग ने ताज़ा पूर्वानुमान जारी किया है। 30 जुलाई से 2 अगस्त तक प्रदेश के सभी हिस्सों में बारिश होने का अनुमान है। वहीं इस दौरान कहीं-कहीं भारी बारिश होने का भी अलर्ट जारी किया गया। राज्य में पूर्वानुमान के विपरीत पिछले 24 घंटे के दौरान मानसून कमजोर रहा। कई दिनों से बारिश नहीं हो रही। वहीं विगत कई पूर्वानुमान गलत भी साबित हुए हैं। राज्य के कुछ क्षेत्रों में हल्की बारिश हुई है। मानसून की इस बेरुखी से Jharkhand में अब अकाल की स्थिति और स्पष्ट होने लगी है। जमशेदपुर में खुलेगी देश की पहली हाइड्रोजन इंडस्ट्रीज। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने जमशेदपुर में हाइड्रोजन ईंधन से जुड़े देश के पहले उद्योग की स्थापना के लिए मंजूरी दे दी है। मुख्यमंत्री की इस पहल के बाद देश में जल्द हाइड्रोजन ईंधन से भी वाहन चलेंगे। इंजन निर्माण की इकाई स्थापित करने के लिए सिंगल विंडो क्लियरेंस कमेटी और हाई पावर कमेटी की मंजूरी की प्रत्याशा में इस प्रस्ताव पर टीजीईएसपीएल के साथ एमओयू हस्ताक्षर करने के प्रस्ताव पर सीएम ने सहमति दे दी है। इसके लिए प्रस्तावित निवेश तीन सौ चौवन पॉइंट दो आठ करोड़ है। इस कार्य में हाइड्रोजन ईंधन बनाने की नवीनतम तकनीक का उपयोग होगा।
Ranchi पुलिस खंगाल रही अपराधियों की कुंडली। Ranchi में सक्रिय संगठित आपराधिक गिरोह के खिलाफ कार्रवाई के लिए क्रिमिनल्स का भौतिक सत्यापन शुरू कर दिया गया है। Ranchi पुलिस 316 क्रिमिनल्स का भौतिक सत्यापन करवा रही है। इस सूची में हत्या, चोरी, डकैती, छिनताई, रेप, पॉकेटमारी के साथ साथ ठगी करने वाले क्रिमिनल भी शामिल हैं। बता दें, राजधानी Ranchi में बेखौफ अपराधी लगातार आपराधिक घटनाओं का अंजाम दे रहे हैं। लगातार हो रही वारदातों की वजह से Ranchi पुलिस की छवि पर दाग लग रहा है। ऐसे में अब Ranchi पुलिस अपराधियों पर अंकुश लगाने के लिए होमवर्क भी करना शुरू कर दिया है, जिसमें सीआईडी से भी मदद ली जा रही है। सीआईडी की ओर से Ranchi पुलिस को शहर के 316 अपराधियों की सूची सौंपी गई। उस सूची में पचासी ऐसे अपराधी हैं जिन्हें शातिर अपराधी की श्रेणी में रखा गया है। विपक्ष का अविश्वास प्रस्ताव फेल। 2024 के चुनाव में 400 का आंकड़ा पार करेगी भाजपा। विपक्ष द्वारा लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव को लेकर पूरे देश में राजनीतिक चर्चा बनी हुई है। लोकसभा में विपक्ष द्वारा लाए जा रहे इस अविश्वास प्रस्ताव को लेकर केंद्रीय राज्य मंत्री मुंजपारा महेंद्र भाई ने कटाक्ष किया है। उन्होंने कहा है कि विपक्षी दलों द्वारा लाया जा रहा अविश्वास प्रस्ताव पूरी तरह से फेल है। केंद्रीय राज्य मंत्री मुंजपारा महेंद्र भाई अपने Jharkhand दौरे को लेकर रविवार को Ranchi पहुँचे हैं। Ranchi में मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए उन्होंने कहा है कि विपक्ष को पता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता देश के साथ साथ पूरी दुनिया में लगातार बढ़ रही है, इसलिए वो सभी घबराए हुए हैं और परेशान नजर आ रहे हैं। वो पीएम मोदी को सत्ता से हटाने के एजेंडे पर एक ही काम कर रहे हैं। खनन घोटाले में जेल में बंद प्रेम प्रकाश को ईडी लेगी रिमांड पर। साहेबगंज में अवैध खनन मामले में Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में बंद सत्ता के पावर ब्रोकर माने जाने वाले प्रेम प्रकाश पर अब जमीन घोटाले में भी शिकंजा कसेगा। ईडी सूत्रों के अनुसार दो दिनों के भीतर ही प्रेम प्रकाश को रिमांड पर लेकर जमीन घोटाले में पूछताछ की जाएगी। प्रेम प्रकाश के विरुद्ध ईडी को पुख्ता साक्ष्य मिले हैं। Ranchi जमीन घोटाला में पहले से जेल में बंद प्रेम प्रकाश को ईडी रिमांड पर लेगी। बताते चले कि प्रेम प्रकाश को प्रवर्तन निदेशालय ने वर्ष 2022 में साहेबगंज में एक हजार करोड़ के अवैध खनन के मामले में गिरफ्तार किया था। Jharkhand आईएनडीआईए में शामिल दलों की पहली बैठक। Jharkhand में आईएनडीआईए में शामिल दलों की पहली बैठक कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय में हो रही है। इस बैठक में कांग्रेस के साथ साथ Jharkhand मुक्ति मोर्चा, राष्ट्रीय जनता दल, जनता दल यूनाइटेड, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, आम आदमी पार्टी, सीपीआई, सीपीएम, सीपीआई माले के प्रतिनिधि शामिल हैं। बता दें, आज की बैठक का महत्व इस मायने में खास है क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर केंद्र की भाजपा के नेतृत्व वाली एनडीए सरकार के खिलाफ बनी आईएनडीआईए में शामिल दलों की राज्य स्तर पर पहली बैठक हो रही है। कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय में हो रही इस बैठक में कोऑर्डिनेटर की भूमिका कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष निभा रहे हैं। कांग्रेस की ओर से प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, कार्यकारी अध्यक्ष शहजाद अनवर, पूर्व मंत्री एवं कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की भी बैठक में शामिल हैं।
डैमों में गाद ज़्यादा होने से घटती जा रही जल भंडारण की क्षमता। राज्य के अन्य डैमों के साथ राजधानी के गेतलसूद और गोंदा डैम में भी गाद भर जा रहा है। पिछले आठ वर्षों में गेतलसूद डैम में जल भंडारण की क्षमता चौदह फीट तक घट गई है। वहीं गोंदा डैम की पाँच फीट तक कम हो गई है। इसका कारण विभिन्न नालों से आने वाले गंदा पानी और कचरा है। Ranchi शहरी जलापूर्ति योजना का आधार गेतलसूद, गोंदा व हटिया डैम है। गेतलसूद डैम से राजधानी Ranchi की 80 प्रतिशत आबादी को पेयजल आपूर्ति की जाती है। शेष आबादी को गोंदा व हटिया डैम से जलापूर्ति होती है। वर्ष 2015 से पहले गेतलसूद डैम के केवल 1900 फीट तक का पानी पेयजल के लिए उपयोग में आता था। वहीं मई 2015 के बाद 1910 फीट तक का पानी पेयजल के लिए उपयोग होता था। नीतीश कुमार की फिर होगी एनडीए में वापसी, रघुवर दास का बड़ा बयान। बिहार के सीएम नीतीश कुमार की एनडीए में वापसी को लेकर फिर से कयास लगाए जा रहे हैं। ये चर्चा तब शुरू हुई जब केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले ने बिहार में उनकी एनडीए में वापसी को लेकर बड़ा बयान दिया था। अब उनके इस बयान पर Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि नीतीश कुमार शुरू से ही एनडीए के हिस्सा रहे हैं। मुझे लगता है कि उनकी रामदास अठावले से बात हुई होगी और उनसे कुछ कहा होगा। गौरतलब है कि केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले उनतीस को पटना पहुंचे थे, जहां उन्होंने पत्रकारों से बातचीत में कहा है कि नीतीश कुमार हमारे हैं और वो हमारे पास कभी भी आ सकते हैं। Ranchi में खुला नया मॉल। Ranchi के लोगों का इंतजार अब खत्म हुआ। शनिवार को रातू रोड में आकाशवाणी के सामने मॉल ऑफ Ranchi का उद्घाटन किया गया। इसके साथ ही मॉल में लोग पहुंचने लगे। लोग काफ़ी खुश नजर आए। यह मॉल अढ़ाई लाख स्क्वायर फीट में बना है। खास बात तो यह है कि इस मॉल में एक ही छत के नीचे खरीदारी, मनोरंजन और खाने का आनंद भी ले सकेंगे। यहाँ पर बड़े ब्रांड के शोरूम के अलावा modern game zone, food zone, multiplex cinema screen, lifestyle, fashion shop आदि उपलब्ध है। मॉल ऑफ Ranchi के प्रवक्ता नीतीश अग्रवाल ने कहा है कि लोगों को शहर छोड़े बिना प्रीमियम खरीदारी का मौका मिलेगा। मॉल में 60 प्रतिशत हिस्सा मनोरंजन और आराम कार्यक्रमों के लिए खास तरीके से बनाया गया है। आठ माह में समाप्त हो जाएगी जल जीवन मिशन योजना। Jharkhand के सैंतीस पॉइंट दो पाँच लाख घरों तक अब भी नल से जल नहीं पहुंच पाया है। वर्ष 2019 में शुरू हुई जल जीवन मिशन योजना मार्च 2024 में समाप्त होगी। ऐसे में राज्य सरकार को लक्ष्य हासिल करने के लिए बचे हुए आठ माह में इन घरों तक शुद्ध पेयजल पहुंचाना चुनौती होगी। अब तक राज्य में इकसठ पॉइंट तीन जीरो घरों में से सिर्फ चौबीस पॉइंट जीरो चार लाख घरों तक ही नल से जल पहुंचाया जा सका है। जल जीवन मिशन योजना में सरकार की उपलब्धियां उनचालीस पॉइंट दो तीन प्रतिशत है।
Jharkhand का पहला फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट तैयार। Jharkhand का पहला फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट बिजली उत्पादन के लिए पूरी तरह से तैयार हो गया है। टाटा स्टील फैक्ट्री परिसर स्थित कूलिंग पॉन्ड में 10.8 मेगावाट क्षमता के फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट का निर्माण किया गया है। टाटा पावर रिन्यूएबल एनर्जी द्वारा इस प्लांट का निर्माण लगभग 80 करोड़ की लागत से किया गया। इसका ट्रायल रन भी पूरा किया गया है। बताया गया है कि सोमवार या मंगलवार को ग्रिड से कनेक्टेड होते ही बिजली उत्पादन और वितरण आरंभ हो जाएगा। पूरी बिजली टाटा स्टील द्वारा ली जाएगी। प्लांट के ऊर्जा विभाग के चीफ इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर द्वारा निरीक्षण की प्रक्रिया भी कर ली गई है। धन्यवाद।